अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? इंशाअल्लाह सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। तो आज हम आपको मटन पाए बता रहे फ्रेंड्स, बहुत ज़बरदस्त रेसिपी, आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, धोकर हमने इसको कुकर में डाल दिया है। नमक डालेंगे हम टेस्ट के हिसाब से, और हमने एक प्याज डाल के इसको धोया था। छः पाए हमारे मटन के, और दो चम्मच हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे इसके अंदर। फ्रेश कीजिएगा फ्रेंड, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। एक छोटा गिलास भर के इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। पाए भी अपना थोड़ा सा पानी रिलीज़ करेंगे, तो इसके लिए एक कप भर के या एक इस तरह से छोटा गिलास भर के आप इसके अंदर पानी ऐड कीजिए। इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अभी ढक्कन बंद करके हम इसको रख देंगे मीडियम फ्लेम पर। दो सीटी ले लेंगे। दो सीटी हो जाएगी, गैस को हम बंद कर देंगे। वीडियो के साथ आप बने रहिएगा फ्रेंड्स, ध्यान से वीडियो को देखिए और इसी तरह से फॉलो कीजिए, क्योंकि हमको और एक सीटी इसके अंदर लगानी है। तो किस तरह से हम बनाएंगे आप देखते जाइए और इसी तरह से आप फॉलो कीजिए। तो ये देख लीजिए, इसकी स्टीम रिलीज़ हो चुकी है। दो सीटी के बाद हमने इसको खोल लिया है। तो ये देख लीजिए, इतने अच्छे से ये अभी टेंडर नहीं हुए हैं। हमने मटन का गोश्त भी लिया है, क्योंकि पाए में गोश्त बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स। तो हमने पाए साइड में निकाल दिया और गोश्त इसके अंदर ऐड किया है। इसको भी हमने एक प्याज डालकर धोया है। आप भी इसी तरह से कीजिए, बहुत मज़ेदार लगता है फ्रेंड्स। हम इसके अंदर भी अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, हल्दी और नमक ऐड करेंगे। तो एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधे चम्मच को कम भी रहेगा तो चलेगा, न टेस्ट के हिसाब से नमक आप आपके हिसाब से ऐड कर सकते हो। तो इसके अंदर भी हमको नमक, हल्दी पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। एक सीटी लगा देना है, क्योंकि पाए में जब हम गोश्त डालते हैं ना फ्रेंड, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो आप इस तरह से कीजिएगा, थोड़ा सा गोश्त रहेगा तो बहुत मज़ेदार हमारे पाए लगते हैं खाने में। अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये अपना पानी रिलीज़ करेगा गोश्त, तो हम इसके अंदर पानी नहीं ऐड करेंगे। एक ही सीटी हमको लगाना है, क्योंकि मटन का गोश्त बहुत जल्दी से टेंडर हो जाता है। तो हमने इसके अंदर बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है फ्रेंड्स। गोश्त अपना पानी रिलीज़ करता है, तो बिल्कुल भी पानी इसके अंदर ऐड नहीं करना है हमको। कुकर का ढक्कन हमने बंद कर दिया। एक सीटी ले लेंगे मीडियम फ्लेम पर। एक सीटी हो जाएगी, इसकी स्टीम को रिलीज़ कर लेंगे और जो पाए हमने साइड में निकाल के रखे थे वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे। और आप देख सकते हो ये भी नहीं गला है, बिल्कुल भी टेंडर नहीं हुआ है इतने अच्छे से, थोड़ा बहुत ही हुआ है। अभी हम एक सीटी लेंगे और इसको इसके स्टीम में ही छोड़ देंगे, तो ये बहुत अच्छे से टेंडर हो जाएंगे फ्रेंड्स। अगर आपके एक सीटी में नहीं होंगे तो आप और एक सीटी लगा दीजिएगा। हमारे एक सीटी में ये बहुत अच्छे से हो चुके थे, क्योंकि हमने इसके स्टीम में ही छोड़ दिया था। तो अभी आप देख लीजिएगा, मीडियम फ्लेम पर हमने एक सीटी लगा दी, इसको इसके स्टीम में ही छोड़ दिया है। तो ये देख सकते हो आप कितने अच्छे से हमारे पाए और गोश्त बहुत ज़बरदस्त से टेंडर हुआ है फ्रेंड्स। और पानी हमने ऐड नहीं किया है। ये गोश्त का पानी कितना सारा रिलीज़ हुआ था, उसमें ये बहुत अच्छे से टेंडर हुए, आप देख सकते हो। हम आगे आपको तोड़कर भी दिखाएंगे।
तो चलिए हम आपको तोड़कर दिखाएँगे। तो ये देख लीजिए कितने अच्छे से मटन हमारा टेंडर हुआ है और पाए भी बहुत अच्छे से टेंडर हुए हैं फ्रेंड्स। तो इस तरह से कीजिएगा आप। हमारी तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए फ्रेंड्स, बहुत ज़बरदस्त ही बनकर तैयार हो जाते हैं। तो इसी तरह से आप फॉलो कीजिए, पहले हमको पाए को दो सीटी लेना है, फिर गोश्त को हमको एक सीटी लेना है। तो इस तरह से कीजिए फ्रेंड, बहुत मज़ेदार आपके पाए बनकर तैयार हो जाएँगे इंशाल्लाह। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो हमने प्याज ली, इसको लंबी लंबी स्लाइस में कट किया है, कढ़ाई में ऐड किया एक चम्मच तेल, इसको हम फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर। प्याज को फ्राई करना बहुत ज़रूरी है, इसकी ग्रेवी की तैयारी कर रहे हैं हम, बहुत मज़ेदार सी ग्रेवी बनकर तैयार हो जाएगी फ्रेंड। जब भी आप इसको ट्राई करोगे तब कमेंट कीजिएगा कि आपके पाए गोश्त किस तरह से बनकर तैयार हुए हैं। गोश्त भी ज़रूर से ऐड कीजिएगा पाए के अंदर, बहुत मज़ेदार लगता है फ्रेंड्स। हमारे तरीके से हमारे बोलने पे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। अभी तक हमारे यहाँ पर मेहमान ने खा कर चले गए, अभी तक इसकी तारीफ़ करें फ्रेंड्स, आप यकीन जानिए बहुत बेहतरीन इसका टेस्ट आता है। एक जो सूखा वाला जो नारियल होता है गोला, वो हमने लिया है, पूरा ही कीस कर इसके अंदर ऐड किया है। इसको भी हम फ्राई कर लेंगे। जब हमारी प्याज अच्छे से फ्राई हो जाएगी उसके अंदर हमको ये खोपरा ऐड करना है सूखा वाला। तो ये देख लीजिए, जलाना बिल्कुल भी नहीं हमें इसे। प्याज और खोपरा जो हमने फ्राई किया था उसके अंदर हमने तिल भी फ्राई की है, पाँच चम्मच फुल भरकर तिल भी हमने उसके अंदर ऐड की है। आप भी ध्यान से ऐड कीजिएगा फ्रेंड, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। वो हमसे शूट नहीं हो, मिस हो चुका है। तो पतीले में डाला है हमने तीन चम्मच ऑयल और तीन दालचीनी के टुकड़े और जो हमने खोपरा, प्याज और तिल का जो पेस्ट तैयार किया था, ठंडा होने के बाद पेस्ट को हमको तैयार करना है थोड़ा सा पानी डालकर, तो वो हमने इसके अंदर ऐड किया है। अच्छे से ठंडा होने के बाद मिक्सी में आप इसको अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए, एकदम फाइन पेस्ट हमको इसको करना है और तिल ध्यान से ऐड कीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आता है। और यहाँ पर हमने लिया है चार चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ये हमने इसके अंदर ऐड किया है। इसको अच्छे से हम भून लेंगे, बहुत अच्छे से भूनना है। जब मसाला हमारा अच्छे से पका हुआ होगा, अच्छे से भुना हुआ होगा, तभी हमारे पाए के सालन में टेस्ट आएगा, वरना नहीं आएगा फ्रेंड। तो इस बात का आप ध्यान रखिए, मसालों को स्लो या मीडियम के बीच आप भूनते जाइए, कम से कम सात से आठ मिनट भूनते जाइए और ये उछलने लगता है फ्रेंड। जब तक इसका उछलना बंद नहीं होगा तब तक आपको इसको भूनना है, इस बात का आप ध्यान रखिए। और इसको ढक कर भूनिए, ये उड़ उड़ कर ऊपर आने लगता है उछल कर। आप देख लीजिएगा पतीले पे कितना सारा उड़ गया था, अभी इसका उछलना बंद हो चुका है, ऑयल सेपरेट हो चुका है, आप देख सकते हो। तो कितना बेहतरीन से मसाला हमारा भुन चुका है। तो आप भी इसी तरह से भूनिएगा फ्रेंड, घाई बिल्कुल भी मत कीजिए। मसाला हमें बहुत सुकून से भूनना है, तब जाके हमारे सालन में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो आपका भी इंशाल्लाह इसी तरह से बनकर तैयार हो जाएगा। तो सुकून से भूनिए मसालों को, घाई बिल्कुल भी नहीं करना है हमको। जो पाए हमने गला कर रखे थे वो सब इसके अंदर ऐड ऐड कर देंगे। तो थोड़ा बहुत सूप इसके अंदर रहेगा ना तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स। तो आप पानी डालिए या फिर अब इस तरह से गोश्त का भी पानी रिलीज़ होता है तो सूप निकलेगा ना तो बहुत मज़ेदार से हमारी ग्रेवी बनकर तैयार हो जाएगी। उसका एक अलग ही टेस्ट होता है फ्रेंड्स। तो ध्यान से आप सूप रहने दीजिए उसके अंदर, पूरा मत ड्राई कीजिएगा।
तो बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक वगैरह आप इस समय चख सकते हो, कम हो तो डाल लीजिएगा। तो अभी हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। पानी आप आपके हिसाब से ऐड कीजिए, आप किस तरह की ग्रेवी पसंद करते हो। इसकी ज़्यादा थिक नहीं होती है ग्रेवी, थिन ही होती है, तो आप आपके हिसाब से एडजस्ट कीजिए। हमने इसके अंदर तीन गिलास फुल भर कर पानी ऐड किया है, क्योंकि हमारे गोश्त पाए ज़्यादा है, वो हिसाब से हम बना रहे हैं, तो आप आपके हिसाब से बनाइएगा, आपको किस तरह की पसंद हो। अभी हम इसको ढक कर पकने देंगे स्लो या मीडियम के बीच। तो ये देख लीजिए सात आठ मिनट हो चुके हैं इसको पकते हुए। गैस का बड़ा ध्यान रखना है, कभी स्लो कभी मीडियम करते रहना है। तो बहुत अच्छे से ये पककर तैयार हो चुका है, देख सकते हो आप माशाल्लाह ऑयल भी पूरा सेपरेट हो चुका है। देख सकते हो इसकी ग्रेवी आप इस तरह की रहने दी हमने। और एक छोटी गड्डी हमने हरा धनिया भी इसके अंदर ऐड कर दिया था। जब हमने ढक्कन ढका था उसके पहले हरा धनिया ऐड किया, फिर इसका ढक्कन ढक दिया और इसको पकने दिया है। तो इस तरह से आप इसको पकने दीजिए, बहुत अच्छे से पका हुआ होगा तभी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। फ्रेंड्स, इस बात का आप ध्यान रखिए और इसी तरह से आप ट्राई कीजिए। जब भी आप इसको ट्राई करोगे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए कि आपके पाए किस तरह से बने हैं। और आप इसको सर्व कीजिए जवारी की या बाजरे की रोटी के साथ, गर्मा गर्म इसको सर्व कीजिए, बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आता है फ्रेंड्स। तो ज़रूर से ट्राई कीजिए और ज़रूर से कमेंट कीजिए। आपके कमेंट का हमें बेसब्री से इंतज़ार होता है। और आप हमारे साथ इसी तरह से जुड़े रहिए, अपना प्यार अपना सपोर्ट दीजिए, तो इंशाल्लाह आपको अच्छी से अच्छी रेसिपी देखने मिलेगी। हमारी रेसिपीज़ की वीडियो आपको पसंद आती है तो आपके फैमिली और फ्रेंड में शेयर शेयर ज़रूर से कीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं बेहतरीन सी रेसिपी के साथ बहुत जल्द इंशाल्लाह। तब तक अपना और अपने फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिए, हमें अपने दुआओं में याद रखिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।